Namaskar Dosto, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम है दोस्तों Cuprum Metallicum. Cuprum Metallicum तांबे धातु से यह मेडिसिन बनाई जाती है और यह हमारे ब्रेन में बहुत ही अच्छा काम करती है। आज की इस वीडियो में मैं आपको Cuprum Metallicum मेडिसिन के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। क्या इसके बेलमार्क कीनोट सिम्टम हमें देखने को मिलेंगे तो पेशेंट्स को हमें Cuprum Metallicum मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। किस पोटेंसी में हमें इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए, कब हमें 30 पोटेंसी में, कब 200 और कब 1 एम पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। दोस्तों, इस मेडिसिन का यूज मोस्टली epilepsy के केस में किया जाता है, जिसे हम हिंदी में मिर्गी कहते हैं। दूसरे नंबर पे आता है दोस्तों कोलेरा और तीसरे नंबर पे आता है दोस्तों ऐठन। यदि शरीर में कहीं भी ऐठन होती है, आपने देखा होगा बुजुर्गों को पिंडलियों में ऐठन होने लगती है, पेट में ऐठन होने लगती है, बहुत सारी ऐसी बीमारियों में भी इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। और एक मोस्ट इम्पोर्टेंट बात कि क्या इसकी कॉम्प्लीमेंट्री होती है और क्या इसके एंटीडोट, एंटीडोट्स होते हैं। यदि आप एंटीडोट्स को अच्छी तरह से समझ गए तो आप Cuprum Metallicum आपके शरीर में बहुत ही अच्छा वर्क करेगी। यदि आप Cuprum Metallicum के साथ इस मेडिसिन जो मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, इस मेडिसिन का यूज करते हैं तो Cuprum Metallicum के रिजल्ट्स आपके शरीर में बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेंगे। तो दोस्तों, यह वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को आप अंत तक देखें, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझें और मेडिसिन का यूज करके अपनी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए देर न करते इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों, यदि आपको किसी भी तरह की कोई भी बीमारी है या आप किसी लंबी बीमारी से सफर कर रहे हैं तो रात्रि 9 बजे आप हमारी लाइव क्लिनिक ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें मैं डेली रात्रि में 9 बजे लाइव आता हूं और आपकी जो भी प्रॉब्लम्स होती है उसका सॉल्यूशन करता हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे Cuprum Metallicum मेडिसिन के बारे में कि यह हमारे शरीर में कहाँ असर करती है। दोस्तों, यह हमारे ब्रेन में बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों को भी कन्वल्जन की प्रॉब्लम है, epilepsy की प्रॉब्लम है, उन्हें अचानक से चक्कर आ जाता है, उनके हाथ पैरों में ऐंठन होने लगती है, उंगलियों से ऐंठन स्टार्ट होती है और पूरे शरीर में अकड़न होने लगती है, मसल्स भी अकड़ जाते हैं। तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों, यह Parkinson disease में बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों को भी हाथ हिलने लगते हैं और कहीं जगह जगह पे अकड़ जाते हैं, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। यह तांबे से बनाई जाती है, तांबे धातु से बनाई जाती है, बहुत ही अच्छा काम करती है और बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे सिम्टम्स होते हैं जिसमें इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। इस मेडिसिन के ऊपर बहुत ही कम वीडियो अपलोड हैं और यह बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। इसका एक और मैं वेलमार्क की नोट सिम्टम आपको बताऊंगा। जनरली यह हर पेशेंटों में पाया जाता है। आप एक अचंभव मान रहे हैं जो मैं आपको बोल रहा हूं, यह जनरली हर पेशेंटों में आपको कभी ना कभी देखने को मिला होगा। यह दोस्तों खांसी के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। मैं डिटेल्स में हालांकि आपको पूरी मेडिसिन समझाऊंगा, लक्षण समझाऊंगा, पर एक की आपको समझा रहा हूं नोट। जब पेशेंट्स को फ्रिज का, कोल्ड का ठंडा पानी पेशेंट्स जब भी पीता है, फ्रिज का ठंडा पानी पीता है और पेशेंट्स को खांसी की प्रॉब्लम्स हो जाती है, गला जाम हो जाता है, गले से प्रॉपर तरीका से आवाज़ नहीं निकल पाती और खांसी आने लगती है और काफ़ी सायरप पीने के, कफ सायरप पीने के बाद भी पेशेंट्स को आराम नहीं होता, तो Cuprum Metallicum 200 पोटेंसी में दिन में एक बार रेगुलर कम से कम छः दिन तक हम देते हैं तो पेशेंट्स की खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाती है। पर वेलमार्क की नोट सिम्टम आपको यही देखने को मिलेगा, जब आप कोल्ड का या आइसक्रीम खाते हैं या आप कोका कोला पीते हैं, जो भी आप ठंडी चीज पीते हैं उसके कारण यदि आपको खांसी की प्रॉब्लम्स हो जाती है तो उसमें यह रामबाण की तरह काम करती है। किसी ना किसी पेशेंट्स में हमें देखने को मिलता है। जब भी आप गर्मियों का सीज़न आता है और गर्मियों के सीज़न में कोका कोला, आइसक्रीम, बहुत सारी चीज़ें आप पीते हैं, ठंडी चीज़ें, उसके कारण आपको खांसी की प्रॉब्लम्स हो जाती है, सर्दी हो जाती है, गला बैठ जाता है, तो उसमें यह बहुत ही अच्छा काम करती है। यह कॉमन सिम्टम है, यह हमें देखने को मिलता ही है। तो कितनी इफेक्टिव मेडिसिन है, चलिए अब डिटेल्स में समझते हैं। हम बात कर रहे थे epilepsy की और पार्किंसन डिसीज के बारे में, तो चलिए अब हम लक्षण को समझ लेते हैं कि हमारे शरीर में किस तरह के लक्षण देखने को मिलेंगे तो हमें पेशेंट्स को Cuprum Metallicum देने की आवश्यकता होती है। मैंने आपको तो कफ खांसी के बारे में बता ही दिया हूँ, वेलमार्क की नोट हम epilepsy के बारे में और समझा देता हूँ। क्या है, हमारे ब्रेन में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों को भी स्पाज्मोटिक epilepsy आ जाती है और उंगलियों में ऐठन हो जाती है, अकड़ जाती है, मसल्स में ऐठन होने लगती है, अचानक से चक्कर आ जाते हैं, तो इनकी जो उंगलियां होती है, अंदर की थंब जो होता है, अंदर की ऐसा बंद हो जाता है और इस तरह से ऐठन होती है, तो उस केस में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सुबह, चार बूंद शाम को लॉन्ग टाइम इस मेडिसिन का यूज करना है, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। epilepsy में कभी भी आपको पर्सनली कंसल्टेशन नहीं लेनी है, अपने अनुसार आपको मेडिसिन यूज़ नहीं करनी है, डॉक्टर के अनुसार ही इस मेडिसिन का यूज़ करें। मैं आपको यहाँ जानकारी दे रहा हूँ, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। किसी भी होम्योपैथिक डॉक्टर से इस मेडिसिन को कंसल्ट करके आप ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा काम करती है। दूसरे नंबर पे आती है दोस्तों पार्किंसन डिजीज। पार्किंसन डिजीज में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों की भी हाथ हिलने लगते हैं, कई बार आपने देखा होगा, और जगह जगह कई बार अकड़न होने लगती है, तो उस कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को कंटिन्यू कम से कम इस मेडिसिन का यूज लॉन्ग टाइम किया जाता है, तो बहुत ही अच्छा काम करती है। नेक्स्ट आता है दोस्तों, यह ऐठन के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। जब आपने देखा होगा बुजुर्गों को भी कहीं भी ऐठन होने लगती है, अपनी पिंडलियों में ऐठन होने लगती है, हाथों में ऐठन होने लगती है, शरीर में ऐठन होने लगती है, मसल्स में यदि कहीं भी ऐठन का सवाल आ रहा है, कहीं भी अकड़न जकड़न हो रही है, तो Cuprum Metallicum medicine use की जाती है। बहुत ही अच्छा काम करती है। ऐठन की मेडिसिन चार मेडिसिन होती है जिसके साथ इसकी तुलना की जाती है। वीडियो के लास्ट में, सॉरी वीडियो के साथ में ही आपको बताते चलूंगा। तो यह इतना अच्छा काम करती है, यदि आपकी पिंडलियों में ऐठन हो रही है, पेट में ऐठन हो रही है, हाथों में ऐठन हो रही है, तो इस मेडिसिन का यूज आप कर सकते हैं। 200 पोटेंसी में रेगुलर 25 दिन तक इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपने देखा होगा पेशेंट्स को पेट में ऐठन हो रही है, पेट में स्पाज्मोडिक जैसा दर्द हो रहा है, ऐठन जैसी महसूस हो रही है, तो उस केस में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। थर्टी पोटेंसी में यूज करेंगे, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को, बहुत ही अच्छा काम करती है। नेक्स्ट लक्षण आता है दोस्तों हुपिंग कफ में बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन हुपिंग कफ ड्राई खांसी होती है, कुत्ता खांसी जिसे हम बोलते हैं, ड्राई खांसी होती है, बहुत तेजी से चलती है और जो हमारी छाती में अकड़न जैसी महसूस होती है, जकड़न जैसी महसूस होती है, तो उस कंडीशन में Cuprum Metallicum बहुत ही अच्छा काम करती है। आपने देखा होगा बहुत सारे पेशेंट हॉस्पिटल में एडमिट हो जाते हैं तो उन्हें बहुत ज़्यादा स्पाज्मोडिक पेन होता है, ऐठन होती है और बहुत तेज़ी से खांसी चलती है, तो Cuprum Metallicum बहुत ही अच्छा काम करती है। और पेशेंट्स जो भी होता है वह ठंडा पानी पीता है और ठंडे पानी पीने से पेशेंट्स को रिलीफ महसूस होता है, तो उस केस में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। पर डॉक्टर हमेशा ठंडा पानी पीने में खांसी के केस में, वूपिंग कफ के केस में, हुपिंग कफ के केस में मना करते हैं और ऐसे लक्षण देखने को मिलते हैं, तो Cuprum Metallicum बहुत ही अच्छा काम करती है। जब पेशेंट्स को छोटे बच्चे होते हैं, आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा खांसी करते हैं, खांसते खांसते बच्चा परेशान हो जाता है, रात में उठ जाता है, चेहरा पूरा नीला पड़ जाता है और वह खांसते खांसते परेशान हो जाता है और ठंडा पानी पीता है, ठंडी चीज़ें खाता है, तो उसको रिलीफ महसूस होता है। और आप ठंडी चीज़ उसे बिल्कुल भी नहीं देते, खांसते खांसते चेहरा का नीला पड़ जाना, स्पेशली रात में बहुत ज़्यादा खांसी होना, बहुत ज़्यादा ड्राई खांसी होना और छाती में ऐठन होना और कफ प्रॉपर तरीका से बाहर ना निकल पाना, is the well mark note symptom of this Cuprum metallicum. बहुत ही अच्छा काम करती है, बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव इसके रिजल्ट्स हमें देखने को मिलते हैं। इस तरह से रिजल्ट्स आपको देखने को मिल रहे हैं, लक्षण देखने को मिल रहे हैं, तो इस मेडिसिन का आप यूज करें। ओनली फॉर थर्टी पोटेंसी में यूज करना है, चार बूंद सुबह चार बूंद शाम को, बहुत ही अच्छा काम करती। स्पॉन्जिया टोस्टा के साथ इसकी तुलना की जाती है।
स्पोंजिया टोस्टा जो है हुपिंग कफ के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। इन दो मेडिसिन के साथ तुलना करके इस मेडिसिन का आप यूज कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा काम करती है। नेक्स्ट लक्षण आता है वृद्ध अवस्था में जब भी विवाह होता है और संभोग के दौरान पेशेंट्स को कन्वल्जन आते हैं, ऐठन होती है, तो उस कंडीशन में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों ने भी काफ़ी गलतियां करी है और जो जवानी में भी बुजुर्गों की तरह दिखने लगे हैं और संभोग करने के दौरान उन्हें कन्वल्जन आते हैं, हाथ पैरों में ऐठन होती है, is the well mark keynote symptom of this Cuprum metallicum. काफ़ी पेशेंट बहुत सारी मेडिसिन यूज़ करते हैं, कॉस्टिकम भी यूज़ करते हैं, पर वह कभी भी Cuprum Metallicum का याद नहीं करते। यदि इस तरह के वेलमार्क कीनोट सिम्टम देखने को मिल रहे हैं तो ब्यूफोराना के साथ भी इसकी तुलना की जाती है, बहुत ही अच्छा काम करती है। थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को इस मेडिसिन का यूज करना है, बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट्स इसमें देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट लक्षण आता है दोस्तों हैजा के केस में, कोलोरा के केस में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों को भी पेट में हल्का सा दर्द होता है और वादस्त के लिए जाते हैं और वाटरी डायरिया होता है, बहुत ज़्यादा दस्त होता है और पेशेंट्स की जो कंडीशन होती है बहुत ज़्यादा वर्स हो जाती है, पेशेंट्स बहुत ज़्यादा लूज कंडीशन में आने लगता है, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। तीन मेडिसिन के साथ इसकी तुलना की जाती है। पहले नंबर पे आती है दोस्तों Cuprum Metallicum, दूसरे नंबर पे आती है कैम्फर और तीसरे नंबर पे आती है दोस्तों वेराइटम एल्बम। क्यों कैम्फर उस कंडीशन में दे, दिया जाता है, कैम्फर का प्रचार अभी हो रहा था, जब भी कोरोना आया था तब इसका प्रचार हो रहा था। कैम्फर उस कंडीशन में दी जाती है जब पेशेंट्स कोलोप्स की कंडीशन में आने लगता है, बेहोशी की कंडीशन में जाने लगता है, तो उस कंडीशन में कैम्फर की दी जाती है। पेशेंट्स का जो वाइटल फोर्स होता है पूरी तरह से लूज हो जाता है कि अब ऐसा लगता है पेशेंट की पल्स रेट बिल्कुल भी नहीं मिल रही है और वह ब्लड प्रेशर भी उनका नॉर्मल नहीं हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा लो होते जा रहा है, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए कैम्फर मेडिसिन यूज़ की जाती है। या ओनली फॉर कोलोरा में बहुत ही अच्छा काम करती है, या कोलैप्स की कंडीशन में यदि पेशेंट जा रहा है तो कैम्फर मेडिसिन उसमें अच्छा काम करती है। कैम्फर के ऊपर मेरा वीडियो अपलोड नहीं है, बहुत ही अच्छा काम करती है। और Cuprum Metallicum भी बहुत ही अच्छा काम करती है। अब जब पेशेंट्स कोलोप्स की कंडीशन में जाने लगता है पर पेशेंट्स के हाथों पैरों में ऐठन होने लगती है, स्पाज्मोडिक ऐठन होने लगती है, मसल्स में ऐठन होने लगती है, तो उस कंडीशन में पेशेंट्स को हमें Cuprum Metallicum देने की आवश्यकता होती है। बेराइटम एल्बम में पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा वाइटरी डायरिया होता है, बहुत ज़्यादा, पर वह कोलैप्स की कंडीशन में नहीं जाता और पेशेंट्स को पेट दर्द हल्का सा बना रहता है, तो उस कंडीशन में पेशेंट को बेराइटम एल्बम मेडिसिन की देने की आवश्यकता होती है। इन तीन मेडिसिन के साथ इसकी तुलना की जाती है। मैंने कंपैरिजन आपको समझा दी है, कंपैरिजन करके आप मेडिसिन यूज कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। मैंने डिटेल्स में आपको पूरी जानकारी दे रहा हूँ, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, पाँच मिनट और लंबा कर लेते हैं। तो बहुत ही अच्छा काम करती है इस केस में, आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। थोड़ा जल्दी करते हैं। नेक्स्ट लक्षण हमें देखने को मिलता है फीमेल्स में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जब फीमेल्स को मेंसेस प्रॉपर तरीका से नहीं हो पाते और कई बार मेंसेस के टाइम उसे स्पाज्मोडिक पेन होता है, क्रैम्प्स वगैरह आ जाते हैं, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को इस मेडिसिन का यूज़ करते हैं तो प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक हो जाती है। बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव इसके रिजल्ट पेशेंट्स में हमें देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट लक्षण आता है दोस्तों, महिलाओं में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। जब महिलाएं ठंडे पानी में नहाती है, ठंडे पानी से नहाती है और ठंडे पानी के नहाने के कई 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 कारण पेशेंट्स को क्रैम्पिंग पेन्स आने लगते हैं, तो उस कंडीशन में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। बहुत ही अच्छे, बहुत ही इफेक्टिव इसके रिजल्ट हमें पेशेंट्स में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट लक्षण है दोस्तों, मेंटल सिम्टम में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जो भी पेशेंट्स रात में बहुत ज़्यादा जागरण करते हैं, रात में उनकी प्रॉपर तरीका से नींद नहीं आती, नींद ना आने के कारण ब्रेन में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होता है और स्ट्रेस होने के कारण हाथ पैरों में ऐंठन आने लगती है और प्रॉपर तरीका से पेशेंट्स को नींद नहीं आती, तो उस केस में थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव इसके रिजल्ट्स हमें देखने को मिलते हैं। दोस्तों इसका वेलमार्क की नोट सिम्टम है, यदि शरीर में कहीं भी ऐठन हो रही है तो इस मेडिसिन का आप यूज़ कर सकते हैं, चाहे वह मसल्स में ऐठन हो रही हो, पैर में ऐठन हो रही हो, हाथ पैरों में ऐठन आ रही है, तो इसमें मेडिसिन का आप यूज़ कर सकते हैं। और ऐठन की यदि हम बात करें तो चार मेडिसिन के साथ इसकी तुलना की जाती है। पहले नंबर पर आते आता है दोस्तों बेलाडोना। बेलाडोना ऐठन के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा सीवियर फीवर हो जाता है, चेहरा पूरा तरह से लाल हो जाता है, तो पेशेंट्स को बेलाडोना मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। बहुत ही अच्छा काम करती है। दूसरे नंबर पे आती है Cuprum Metallicum. पेशेंट की छोटी छोटी उंगलियों से ऐंठन स्टार्ट होती है और हाथ पैरों में ऐंठन पड़ जाती है epilepsy के केस में और अचानक से ऐंठन हो जाती है, तो उस केस में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। Cuprum Metallicum medicine thirty potency में दी जाती है, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों इग्नेशिया। इग्नेशिया उस पेशेंटों में बहुत ही अच्छा काम करती है। जब भी आपने देखा होगा टीचर बच्चों को डांट देते हैं और डर के कारण पेशेंट्स को epilepsy आ जाती है, हाथ पैरों में ऐठन वगैरह भी आ जाती है। epilepsy का केस नहीं भी हुआ है, अचानक से यह केस आपको देखने को मिल रहा है, तो इग्नेशिया उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट लक्षण आता है दोस्तों, वो सॉरी नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों ग्लोनाइन। जब धूप के कारण पेशेंट्स को ऐठन आ जाती है, धूप में पेशेंट, धूप बिल्कुल भी पेशेंट को बर्दाश्त नहीं होती, तो उस कंडीशन में ग्लोनाइन बहुत ही अच्छा काम करती है। थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए। काफी अच्छे और काफी इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों हायोसाइमस। हायोसाइमस बहुत ही अच्छा काम करती है जब पेशेंट्स को अचानक से कन्वल्जन आने लगते हैं और पेशेंट्स अकेला रहता है या बच्चे को अचानक से कन्वल्जन आ जाते हैं, तो हायोसाइमस बहुत ही अच्छा काम करती है। थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को इस मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। पेशेंट्स की जो प्रॉब्लम है धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाती है। तो आइए जान लेते हैं अब इस मेडिसिन का यूज हमें किस पोटेंसी में करना चाहिए, कब तक रेगुलरली करना चाहिए। मैंने आपको बताते चल रहा हूँ। थर्टी पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज लॉन्ग टाइम करना चाहिए। जब भी मेंटल डिजीज से प्रॉब्लम होती है, पार्किंसन डिजीज होती है, epilepsy की प्रॉब्लम होती है, तो लॉन्ग टर्म इस मेडिसिन का यूज किया जाता है थर्टी पोटेंसी में।
और जनरली थर्टी पोटेंसी में हम चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर में, चार बूंद रात में करते हैं। रेगुलर कम से कम पच्चीस दिन तक और दो महीने तक भी इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। प्रॉब्लम के अनुसार इस मेडिसिन का रिपीटेशन किया जाता है। 200 पोटेंसी में चार बूंद सीधे डायरेक्ट जी में, टंग में रेगुलर कम से कम 25 दिन तक इस मेडिसिन का यूज़ आपको करना है। वन एम पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। चार बूंद सीधे डायरेक्ट जिम में दिन में एक ही बार, सप्ताह में एक बार इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। चार डोज दिए जाते हैं एक महीने तक इस मेडिसिन का यूज़ सप्ताह में एक बार, मतलब जैसे आज संडे है तो संडे को आप मेडिसिन यूज़ करेंगे, आने वाले संडे को एक और ड्रॉप लेंगे और आने वाले संडे को एक ड्रॉप, आने वाले संडे को एक ड्रॉप, चार डोज आपको लेने हैं सप्ताह टू सप्ताह। ठीक है, इस तरह से इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। अब जान लेते हैं दोस्तों कॉम्प्लीमेंट्री के बारे में। कॉम्प्लीमेंट्री यानी कि यह प्रॉब्लम्स आपकी ठीक हो गई तो कॉम्प्लीमेंट्री हम क्या लें, कॉम्प्लीमेंट्री क्या लें। कैल्केरिया कार्ब इसकी कॉम्प्लीमेंट्री है, बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपने कैल्केरिया कार्ब ले लिया है, कैल्केरिया कार्ब के बाद आप Cuprum Metallicum भी ले सकते हैं या Cuprum Metallicum के बाद कैल्केरिया कार्ब ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा काम करती है। एंटीडोट की बात करें तो दोस्तों इसका कैम्फर एंटीडोट है। कैम्फर मेडिसिन आपको नहीं लेनी है और ओपियम मेडिसिन आपको बिल्कुल भी नहीं लेनी है, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो आइए जानते हैं पेशेंट्स के एग्रावेशन विद एमुलेशन के बारे में। यदि एमुलेशन की हम बात करें तो पेशेंट्स को ठंडा पानी पीने से आराम मिलेगा, चाहे वह कोई भी केस क्यों ना हो। और एग्रावेशन की बात करें तो ठंडी खुली हवा घूमने में पेशेंट्स को प्रॉब्लम होती है। यह एग्रावेशन विद एमुलेशन पेशेंट्स में हमें देखने को मिलते हैं। आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक जरूर लाइक करें, रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों यदि आपको किसी भी तरह की कोई भी लंबी बीमारी है, यदि आप हमसे ऑनलाइन कंसल्ट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई है। स्क्रीन में मैं अपना WhatsApp number दे देता हूं, आप हमसे ऑनलाइन भी कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।